अस्सलाम वालेकुम, welcome back to my channel. Vegetables की अपडेट शेयर करूंगी। मैंने छोटा सा एक किचन गार्डन अपनी छत पे बना रखा है, उसी में मैं पॉट्स में सब्जियां ग्रो करती हूँ। अगर आप इसी तरह ग्रो करना चाह रहे हैं वेजिटेबल्स, वो भी अपनी छत पे गमलों में, तो आप बहुत आसानी से लगा सकते हो। यहाँ देखें, चिली के ऊपर मैंने स्प्रे किया था, दो दफ़ा किया है, तो अब जो नए पत्ते आ रहे हैं वो कदरे बेहतर हैं। पहले वाले तो कुछ ज़्यादा ही मुड़ रहे थे। तो ये बहुत ज़्यादा बीमारी चिली के प्लांट में और कैप्सिकम के प्लांट में आती है। ये प्लांट तो बिल्कुल भी सरवाइव नहीं कर पा रहा है, बट अभी भी मैं इसको स्प्रे करती जाऊंगी कि शायद ये ठीक हो जाए। यहाँ पे पॉली बैग्स हैं, मैंने इनको बनाना भी शेयर किया है आपको। और कुछ पॉली बैग मैंने इसीलिए तैयार किए हैं क्योंकि टमाटर की कुछ पनीरी मेरी तैयार हो रही है, तो फिर वो मैं इन्हीं पॉट्स में शिफ्ट कर दूँगी। जो पहले मैंने शिफ्ट किए थे प्लांट, वो अब माशाल्लाह फ्रूटिंग पे आ गए हैं। इसी तरह जिस पॉट में से मूली निकलती चली जाएगी, क्योंकि यहाँ देखिए इसमें से काफ़ी हमने निकाल ली हैं, दो से तीन रह गई हैं, तो उनमें भी मैं इसी तरह से कोई और सब्ज़ी लगा दूंगी। तो इसी तरह अगर आप एक पॉट में से एक सब्ज़ी निकालते हैं तो वहाँ पे फिर कोई और लगा दें। सेम सब्ज़ी आप दोबारा उसी पॉट में नहीं लगाएं, वो उतनी अच्छी वहाँ पे ग्रो नहीं होगी। तो ये जो टमाटर कुछ मैंने बाद में शिफ्ट किए थे वो अब जाके फ्लावरिंग पे आ रहे हैं और माशाल्लाह दो से तीन जो मेरे पौधे हैं उनके ऊपर बहुत अच्छी फ्रूटिंग हो रही है इस टाइम पे, जो कि अब लाल होने के करीब है। तो ओवरऑल इनकी ग्रोथ अच्छी जा रही है। फर्टिलाइज़र अभी तक इनको मैंने एक ही दफ़ा दिया है, दोबारा फर्टिलाइज़र मैंने नहीं तैयार किया, ना ही मैंने इनको दिया है। जो आप एक मट्टी रेडी करते हो, उसी मट्टी में जब आप प्लांट को ग्रो करते हो, उसके बाद आपने उसको महीने में एक दफ़ा फर्टिलाइज़र देना है। बहुत ज़्यादा भी जब हम खादें दिए जाएंगे तो प्लांट हमारे उतने अच्छे ग्रो नहीं करते, वो शौक में चले जाते हैं या फिर बर्न हो जाते हैं। तो मैं ऑर्गेनिक ही डालती हूँ और टी कंपोस्ट बहुत अच्छी रहती है, काउ डंग की, मस्टर्ड केक की या फिर राख भी आप डाल सकते हैं। ये पुराना प्लांट है, अब उसमें थोड़ी ग्रोथ आना शुरू हो गई है ब्रिंजल की, इसको मैंने प्रून कर दिया था। और जो मैंने पनीरी शिफ्ट की थी ब्रिंजल प्लांट की, उसमें से दो तीन ही सरवाइव कर पाई हैं, बाकी जो प्लांट थे वो मर गए हैं। तो कोशिश करूँगी दोबारा इनकी सीडलिंग जो है वो मैं तैयार करूँ। अभी थोड़ी सी ठंड जो है वो कम होगी तो फिर दोबारा उसकी सीडलिंग तैयार करके तो फिर मैं प्लांट्स को शिफ्ट करूँगी। तो आप भी इसी तरह वक्फे वक्फे से सीड्स को डालते जाएं ताकि आपके जो पौधे हैं वो आपके पास तैयार होते चले जाएं, क्योंकि कभी-कभी कुछ पौधे मर भी जाते हैं। तो अगर आपका एक पौधा मर जाए तो आपके पास और प्लांट्स होने चाहिए जिनको आप शिफ्ट कर लें।
फिर इसी में आपको थोड़ा फ़ायदा रहता है, जो हमने ज़्यादा सीड्स लगा के प्लांट तैयार किए होते हैं फिर हम उनको शिफ्ट कर लेते हैं और हमारा जो थोड़ा सा टाइम है वो बच जाता है। यहाँ देखें बिल्ली की वजह से मैंने काफ़ी सारी स्टिक्स लगा रखी हैं क्योंकि वो आ, उसने आलमोस्ट जितना भी मेरा पुदीना था वो सारे का सारा ही ख़त्म कर दिया है। अगर आपने मेरी शुरू वाली कुछ वीडियोस देखी हों तो मेरे पास ढेर सारा पुदीना था। इस प्लांट में मुझे थोड़ा ये एंड्रॉयड का प्रॉब्लम आ रहा है फ्रूटिंग में, तो इसमें मैं कैल्शियम डालूंगी। कैल्शियम के लिए मैंने एक वीडियो डाला था लास्ट ईयर कि आप कौन कौन सी चीज़ें डाल सकते हैं अगर आपका फ्रूट जो है वो नीचे से ब्लैक हो रहा है, ख़राब हो रहा है किसी भी फ्रूट प्लांट का, तो उसको आप कौन सा कैल्शियम न्यूट्रेंट है जो फ़ौरन से आप देंगे उसको मिल जाएगा और आपके जो बाकी फ्रूट्स हैं वो ख़राब नहीं होंगे। तो आप उस वीडियो को देख सकते हैं। मैं इंशाल्लाह कोशिश करूँगी लिंक जो है वो डिस्क्रिप्शन में डाल दूँ। तो ये छोटा सा एक मेरा किचन गार्डन है जो कि मैंने अपनी नीड के हिसाब से रूफटॉप पे बना रखा है, तो बहुत अच्छी हार्वेस्टिंग मिल जाती है। आप मेरे चैनल पे न्यू हैं तो लाइक शेयर सब्सक्राइब कर दीजिएगा और बाकी वीडियोस जो हैं उनको भी गो थ्रू कर लीजिएगा। होपफुली आपको काफ़ी सारी इंफॉर्मेशन जो है वेजिटेबल्स की मिल जाएगी। टमाटो का प्लांट ये राउंड वाला है। मुझे बहुत सारे फ्रेंड्स ने पूछा था आप सीड कहाँ से लेती हैं, तो उनके लिए है कि मैं हमारे जो सिटी के अंदर लोकल एग्रीकल्चर शॉप है वहाँ से सीड लेती हूँ, या फिर मैं जो घर में हम खाना बनाते हुए किचन में सब्ज़ियाँ इस्तेमाल करती हैं उनमें जिस जिस तरह हम टमाटर काटते हैं तो उसमें काफ़ी सारे बीज रहते हैं, तो उन्हीं बीजों को ला के आप लगा दें, आपके पास अच्छे प्लांट्स तैयार हो जाएंगे। तो उनमें से जो हेल्दी होंगे उनको आप अलग से शिफ्ट कर लीजिएगा। तो मेरे मिक्स ही लगे हुए हैं, कुछ सीड वाले हैं और कुछ घर के ही आ, जो मैंने टमाटर के सीड थे उनसे लगाए हैं। चिली के देखें मैंने स्प्रे किया था, स्प्रे के बाद कुछ लीव्स अब अच्छे आने शुरू हो गए हैं। चिली ने इस बार बिल्कुल भी अच्छा रिज़ल्ट नहीं दिया है। ये मैंने घर के ही सीड से ग्रो करी थी। तो आपको अगर इनके हाइब्रिड सीड मिलते हैं तो आप उनको ग्रो कीजिएगा, फिर उन पे उतना ज़्यादा बीमारियों का अटैक नहीं होता है जितना इस टाइम पे इन चिली के प्लांट्स पे हो रहा है। तो यहाँ पे ये दूसरी वैरायटी का टमाटर है, ये थोड़े लॉन्ग वाले हैं, बहुत अच्छे से ग्रो हो रहे हैं। ये भी अब लाल होने लग गए हैं। यहाँ मैंने पनीरी शिफ्ट की है कैबेज की, यहाँ पालक है। कैप्सिकम के प्लांट उतने अच्छे ग्रो नहीं हो रहे क्योंकि इनमें लीफ कर्ल का काफ़ी प्रॉब्लम आ रहा है, तो इनको स्प्रे करती जाऊंगी मैं ताकि ये सेट हो जाएं और मेरे पास अच्छे से ये ग्रो होना शुरू हो जाएं। तो बस छोटे से गार्डन की अपडेट थी, होपफुली आपको वीडियो अच्छा भी लगा होगा। तो चैनल पे न्यू है सब्सक्राइब कर दीजिएगा ताकि आपको गार्डनिंग की वीडियोस की अपडेट्स और नोटिफिकेशंस इसी तरह रेगुलर मिलती रहें। और मुझे भी दुआ में याद रखिएगा, अपना ढेर सारा ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।